जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Gangubai kathiawadi ये मूवी जब से sanjay leela bhansali ने अनाउंस करी है तब से ही लगातार विवादों में घिरी हुई है, लेकिन इन सब के बावजूद ये मूवी रिलीज़ हुई और इस मूवी के ऊपर अब रिएक्शंस भी निकल कर सामने आ रहे हैं। देखिए, इस मूवी के पीछे जितने विवाद जुड़े हुए हैं और Bollywood का जिस प्रकार से रवैया पिछले कुछ समय में रहा है, उसको देखते हुए कई लोगों की निराशा Bollywood के प्रति बढ़ी है कि जिन चीज़ों को Bollywood को दिखाना चाहिए था उन चीज़ों को नहीं दिखाया गया है, गलत तरीके से दिखाया गया है। Gangubai kathiawadi को लेकर भी लोगों की यही परसेप्शन बन चुका है कि भाई ये मूवी जो है कहीं ना कहीं गलत कर रही है। लेकिन अगर हम एक कलाकार की नज़र से इस मूवी को देखें, एक समीक्षक की नज़र से देखें और ये देखें कि भाई इस मूवी में काम कैसा किया गया है, तो ये मूवी वाकई में आपको बताएगी कि क्यों ये मूवी वाकई में अच्छी है, किस प्रकार से इसमें रॉ एक्टिंग दिखाई गई है, किस प्रकार से इसमें इमोशंस डाले गए हैं। कुछ चीज़ें अच्छी हैं तो कुछ चीज़ें बहुत ख़राब भी हैं, लेकिन हाँ, ऑल इन ऑल इस मूवी के बारे में हम बात तो कर ही सकते हैं। sanjay leela bhansali जब भी सिनेमाई पर्दे पर कोई फिल्म लेकर आते हैं तो उनकी फिल्मों में काफ़ी उम्मीदें जागी होती हैं। इस बार भी दर्शकों को उनकी फिल्म Gangubai kathiawadi से काफ़ी उम्मीदें थी। हालांकि उसको लेकर काफ़ी नेगेटिव चीज़ें भी चल रही हैं मार्केट में, जो कि कुछ हद तक सही भी हैं, लेकिन फिर भी मूवी को अगर हम देखें तो फिल्म की कहानी कमाठीपुरा की गंगूबाई की ज़िंदगी पर आधारित है, जिसे कभी उसके लवर या पति ने मात्र एक हज़ार रुपये में बेच दिया था और फिर वह सेक्स वर्कर बन गई। फिल्म में गंगूबाई का किरदार alia bhatt ने निभाया है। वहीं रहीम लाला, जो गंगूबाई का मुंहबोला भाई होता है, उसके किरदार में Ajay Devgan नजर आए हैं। हालांकि डॉन करीम लाला का नाम फिल्म में रहीम लाला कर दिया गया है। ये फिल्म आज सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। अगर आप गंगूबाई की ज़िंदगी को करीब से देखना और जानना चाहते हैं तो इसके लिए आलिया की इस फिल्म को देखने का प्लान बना सकते हैं। तो उससे पहले आपको ये वीडियो देख लेना चाहिए, जिससे कि आपको समझ में आएगी ये मूवी आपके देखने लायक है भी या नहीं। ये कहानी है गुजरात के काठियावाड़ी में पली बढ़ी गंगा हरजीवन दास कठियावाड़ी की। गंगा के पिता बैरिस्टर होते हैं। गंगा एक अच्छे परिवार से ताल्लुक़ रखती है। हालांकि सोलह की उम्र में गंगा इश्क में पड़ जाती है, वो भी अपने पिता के साथ काम करने वाले रमणीक के साथ। नौवीं क्लास तक पढ़ी गंगा एक दिन अपने अभिनेत्री बनने के सपने को पूरा करने के लिए रमणीक के साथ गुजरात से मुंबई भाग जाती है। और रमणीक ही होता है जो उसे मुंबई में अभिनेत्री बनने के सपने दिखाता है और उसे अपने प्यार के जाल में फंसाकर मुंबई ले आता है। यहाँ वो मात्र हज़ार रुपये में गंगा को कमाठीपुरा की उन गलियों में बेच देता है जहाँ पर हर रोज़ कई महिलाओं का जिस्म का सौदा होता है। पहले तो गंगा इस सच को मानने को तैयार नहीं होती कि उसे बेच दिया गया है, लेकिन हालात से समझौता करने के बाद वो गंगा से कमाठीपुरा की सेक्स वर्कर गंगू बन जाती है। और फिर गंगू से गंगूबाई। हालांकि गंगू के जीवन में बदलाव तब आता है जब उसकी ज़िंदगी में एंट्री होती है डॉन करीम लाला की। करीम लाला को गंगूबाई अपना भाई मान लेती है और करीम लाला गंगू को अपनी बहन। करीम लाला के दम पर कमाठीपुरा पर गंगूबाई का राज होता है। गंगूबाई सेक्स वर्कर्स को समाज में इज्जत दिलवाने और अपने कानूनी अधिकारों के लिए लंबी लड़ाई लड़ती है। इसके लिए वो देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू से भी जाकर मिलती है। बात करें मूवी की तो गंगूबाई पर जो किताब में लिखा गया है और जो इंटरनेट पर पटा पड़ा है वो कहानी अपने आप में बहुत कुछ कहती है। बड़े पर्दे पर गंगूबाई की उस दर्द भरी और रोंगटे खड़े कर देने वाले कहानी को दर्शाने में sanjay leela bhansali नाकाम रहे हैं।
असल किरदार में बनने वाली कहानी को जितना प्रभावित होना चाहिए वो sanjay leela bhansali अपनी इस फिल्म में दिखा नहीं पाए। गंगूबाई की कहानी को सिर्फ कह दिया गया है, वो भी उतना ही जितना हुसैन जैदी ने अपनी किताब में लिखा था। अगर किसी ऐसे शख्स पर फिल्म बनाई जाती है तो असल, जो कि असल किरदार है, तो उस पर रिसर्च होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ये फिल्म का सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है कि गंगूबाई के गंगा से गंगू बनने तक के सफ़र को प्रभावी तरीके से दर्शाने के लिए ज़्यादा रिसर्च करी ही नहीं गई। अगर मेकर्स चाहते तो गंगूबाई के बचपन और उसके परिवार संग उसके रिश्ते को भी दर्शा सकते थे। ये फिल्म को एक मजबूती देता कि कैसे गंगा ने अपने परिवार को छोड़ने का फैसला लिया। गंगा जिसके साथ भागती है उसे कहानी में एकदम से एंटर करके हटा दिया गया। ना ये दिखाया गया कि गंगा और रमणीक कैसे एक दूसरे के करीब आए, और गंगा और रमणीक की लव स्टोरी को थोड़ा और अच्छे से दर्शकों को दिखाया जा सकता था, जिससे कि एक अटैचमेंट बढ़ता। इसके बाद जब गंगा कामाटीपुरा पहुंची तब उसके साथ क्या क्या हुआ शुरुआत में ये भी फिल्म से गायब दिखा। फिल्म की छोटी छोटी चीज़ें ऐसी रहीं जिन पर काम किया जा सकता था। गंगूबाई और डॉन करीम लाला के रिश्ते को भी और खूबसूरती के साथ पेश किया जा सकता था, लेकिन मेकर्स इसमें भी नाकाम रहे। सबसे बड़ी फिल्म की कमी तो यही दिखी कि हम असल में गंगूबाई के बारे में जान ही नहीं पाए कि आखिर गंगा कौन थी, उसका व्यवहार कैसा था, उसके आसपास के लोग उसके बारे में क्या सोचते थे, उसका बचपन कैसा था। फिल्म की जान अगर कोई है तो वो बिल्कुल फिल्म की जान अगर कोई है तो वो सिर्फ और सिर्फ alia bhatt है। alia bhatt को बड़े पर्दे पर देखकर साफ झलकता है कि उन्होंने गंगूबाई के किरदार के लिए काफ़ी मेहनत की है। alia bhatt ने शानदार एक्टिंग की है। इतना ही नहीं, alia bhatt की आवाज़ में एक बदलाव भी देखने के लिए मिला। रौब दिखाने के लिए आलिया ने जिस तरह से दमदार आवाज़ में डायलॉग डिलीवरी की है वो कमाल की है। आलिया के अलावा सीमा पाहवा, विजय राव और शांतनु मिश्रा, साथ ही साथ अन्य कलाकारों का अभिनय भी काफ़ी अच्छा रहा। हालांकि Ajay Devgan इन सभी के आगे थोड़े फीके ही नजर आए। वहीं निर्देशन की बात करें तो sanjay leela bhansali की इस फिल्म में मज़ा नहीं आया, इन टोटली बात यही। sanjay leela bhansali ने पहली बार किसी बायोपिक को बनाने की कोशिश करी, लेकिन वो इसमें हमें तो मतलब मतलब असफल दिखाई दे रहे हैं। फिर वो चाहे रिसर्च हो या फिर निर्देशन और फिर कहानी, ये फिल्म दर्शकों को बांधे रखने पर इस पर कुछ नहीं कहा जा सकता। हालांकि sanjay leela bhansali की तारीफ करनी होगी क्योंकि उन्होंने फिल्म के गानों को म्यूजिक अच्छा दिया है। फिल्म में दो गाने बहुत पसंद आए, जिसमें कि एक ढोलिया और दूसरा है जब सैयां। ये दोनों ही गाने फिल्म की जान है। वैसे तो गंगूबाई पर किताब लिखी जा चुकी है, लेकिन अगर आप किताबों के शौकीन नहीं हैं लेकिन गंगूबाई की कहानी से रूबरू होना चाहते हैं तो आप alia bhatt की फिल्म गंगूबाई को ज़रूर देखें। अगर आप गंगूबाई के बारे में तसल्ली से जान चुके हैं तो आप इस फिल्म को देखना स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि इस मूवी में वाकई में काफ़ी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको कि शामिल ही नहीं किया गया है। मतलब आप एक जब बायोपिक बनाते हैं, जैसे कि हमने मिल्खा जी के बारे में मूवी देखी थी, तो उसमें काफ़ी जो उनका बैकड्रॉप था, जो उनके फैमिली के साथ हुआ था, उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा समय बिताया गया था। और क्योंकि वहाँ पर इतना टाइम दिया गया था, इसीलिए उस मूवी से हर एक इंसान अटैच भी हो पाया था। वहीं अगर हम बात करें गंगूबाई की, तो बहुत सारे ऐसे एस्पेक्ट्स हैं जिनको कि छोड़ दिया गया है और मूवी को सिर्फ मेन मेन पार्ट्स में दिखाया गया है। तो इसलिए मूवी एक जीवनी कम और एक कॉमर्शियल चीज़ ज़्यादा दिखाई देती है। मतलब क्योंकि आपके पास एक नाम है जो कि विवादों से जुड़ चुका है, आपके पास अदाकारा है जो कि अच्छा काम कर लेती है, तो ऐसे में आपको क्या करना है, आपको बस एक मूवी तो बनानी है और वो बना दी है। मतलब sanjay leela bhansali का जो एक स्टेटस बना हुआ है वो ये मूवी उसके आसपास ही फटकती हुई दिखाई बेसिक सी बातें नहीं देती है। alia bhatt का काम वाकई में बहुत अच्छा है, कहानी के ऊपर काम किया जा सकता था जैसा कि मैंने आपको बताया, क्योंकि कहानी काफ़ी सारे पॉइंट्स पर लैक करती हुई दिख रही है और क्योंकि वो लैक कर रही है इसीलिए दूसरी चीज़ें भी अपने आप ही निकल कर सामने आ जाती हैं कि भाई इस चीज़ के बारे में हम लोग क्या कर सकते थे और क्या किया गया है। बहुत सारी छोटी छोटी ऐसी चीज़ें होती हैं एक जीवनी में जिनको कि आपको ध्यान रखना होता है, और अगर आप उनको ध्यान नहीं रखो तो कहीं ना कहीं मूवी गड़बड़ हो ही जाती है। म्यूज़िक बहुत अच्छा है, सेट ऐसा बनाया गया है कि ऐसा लग रहा है कि वाकई में वो सेट है, मतलब एक ही गली में सब कुछ बना दिया गया है। तो ऐसे में कभी-कभी लगता है कि यार आप थोड़ा तो प्रैक्टिकल हो सकते हो और एक मूवी को दर्शक की नज़र से भी देख सकते हो कि यार क्या ये चीज़ दर्शकों को कन्विंस कर पाएगी या नहीं कर पाएगी, क्योंकि अधिकतर चीज़ें यहाँ पर कन्विंस करती हुई दिखाई बिल्कुल भी नहीं दे रही। अब अगर आपने ये मूवी देख ली है तो मुझे अपने एक्सपीरियंस के बारे में ज़रूर बताएं, और अगर आप ये मूवी देखने का प्लान कर रहे हैं तो मेरे रिव्यू हो सकता है आपकी हेल्प करेगा। तो मेरे वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत। आठ मिनट का कर देना इसको।